बिग बोस सीजन 17 जीत कर मुनवर फारुकी ने अपनी तगली फैन फोलोईंग का सबूत दे दिया लेकिन अब उनका नाम एक अलग वज़ा से चर्चा में आ गया डोंगरी में उनकी जीत कर जश्न धूमधाम से मनाया गया लाखों की तादाद में लोग उन्हें सपोर्ट करने पहुचे इस मुमेंट को कैप्चर करने के लिए ड्रोन का भी इस्तेमाल किया गया जो अब पुलिस के संग्यान में आ चुका है पुलिस ने वैद रूप से पब्लीकली ड्रोन का इस्तेमाल करने के लिए ओप्रेटर के खिलाफ F.I.R. दर्ज की है हाथ में बिग बोस 17 की ट्रोफी लिए जब कार से मुनवर निकले तो हर फैन उन्हें सपोर्ट करने सड़क पर उतराया ड्रोंग्री आते हुए मुनवर के लाखो फैन्स उनके आगे पीछे चलते दिखाई दिए कार की सन्रूफ से मुनवर ने हर किसी का धन्यवाद अधा किया इस मोमेंट को हर किसी ने अपने अपने तरीके से कैद करने की कोशिश की किसी ने फोन तो किसी ने कैमरा तो कोई ड्रोन का इस्तेमाल करता दिखा ये फोटो सोशल मीडिया पर खूब वाइरल हुई और लोगों को काफी पसंद भी आई लेकिन अपने फेवरेट कंटेस्टेंट की जीत की खुशी खुशी में लोग कानून का भी उलंगन कर बैठे मामला सामने आया जहां डोंगरी पुलिस ने सोमवार को मुनवर के एक फैन जो की एक ड्रोन ओपरेट कर रहा था उसके खिलाफ नियमों का उलंगन करने के आरोप में एफ आई आर दर्ज की जो बिगबोस 17 में मुनवर फारुकी की जीत की तस्वीरें खीच रहा था बिना इजाजत रोल शो में ड्रोन कैमरा लाने के चलते मुनवर के फैन पर ये एफ आई आर दर्ज की गई मुनवर फारुकी के जिस फैन पर एफ आई आर दर्ज हुई उस फैन का नाम भी रिपोर्ट में सामने आया है रिपोर्ट के मुनवर के फैन अरबाज यूसुफ खान के नाम पर मुंबई पुलिस ने एफ आई आर दर्ज की है रिपोर्ट के मुताबिक मुंबई पुलिस कमिशनर की इजाज़त के बिना ड्रोन कैमरे का इस्तेमाल नहीं किया जा सकता ड्रोन का इस्तेमाल करने के लिए पहले पर्मीशन लेने की ज़रूरत होती है लोगों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए ड्रोन जैसे यंत्रों पर पाबंदी लगाई गई है केवल पुलिस के पास इसे इस्तेमाल करने की इजाज़त होती है इसके अलावा डिप्टी कमिशनर की इजाज़त के साथ ड्रोन कैमरे का इस्तेमाल किया जा सकता है जो लोग कब भी जीत चुकी है इसे तरह के और भी वीडियोस के लिए फॉल्लो और सब्सक्राइब कीजिए इंस्टाफीड